Hello, welcome to GURUKUL CLASSES। मैं Dharmendra Goswami. आज हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं आपका जियोग्राफी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो यहाँ आइए टाइम वेस्ट न करते हुए यहाँ एक एक क्वेश्चन को वन बाय वन डिस्कस करना शुरू करते हैं। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, इतना याद रखिए, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप आपको नहीं करना है। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि समवर्षा रेखा क्या है। तो समवर्षा रेखा जो होती है ये क्या होती है, तो याद रखिएगा ऐसी रेखा जहां समान वर्षा होती है उसे हम कहते हैं समवर्षा रेखा। और ऐसी रेखा जहां समान वर्षा, देखिए ऐसी रेखा जहां समान वर्षा होती है उसे हम कहते हैं सम समवर्षा। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है समवर्षा रेखा क्या है, तो ऐसी रेखा जहां समान वर्षा होती है उसी को हम समरेखा कहते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे सेकंड नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि मोचा कॉफी, मोचा कॉफी के लिए प्रसिद्ध मोचा शहर कहाँ स्थित है। तो याद रखिएगा मोचा कॉफी के लिए प्रसिद्ध जो मोचा जो शहर है ये यमन में स्थित है और यमन दिखा है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मोचा कॉफी के लिए प्रसिद्ध शहर या प्रसिद्ध जो शहर मोचा जो शहर है वो यमन में स्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उपग्रहों, उपग्रहों की आमोस श्रेणी किस देश की है। तो याद रखिएगा उपग्रहों की जो आमोस जो श्रेणी है ये इजराइल की है और इजराइल दिखा है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि उपग्रहों की आमोस श्रेणी जो है ये इजराइल की है। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में स्थित टीटाकाका झील किन दो देशों की सीमा पर स्थित है। तो याद रखिएगा दक्षिण सीमा में स्थित टीटीकाका झील जो है ये आपका स्थित है बेल्जियम और पेरू के बीच में, और बेल्जियम और पेरू की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में आया है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि दक्षिण अमेरिका में स्थित टीटीकाका झील जिन दो देशों की सीमा पर स्थित है वो दो देश हैं, आया है बोलीविया और पेरू, और बोलीविया और पेरू की बात ऑप्शन नंबर बी में है, इसलिए बी नंबर हमारा राइट आंसर रहेगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि भूगोल के अध्ययन में व्यवस्थित दृष्टिकोण की शुरुआत किसने की थी। तो याद रखिएगा भूगोल के अध्ययन में व्यवस्थित दृष्टिकोण की जिन्होंने शुरुआत की थी वो है आपके अलेक्जेंडर वोट, और अलेक्जेंडर वोंट हम्बोल्ट लिखे है ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भूगोल के अध्ययन में व्यवस्थित दृष्टिकोण की शुरुआत जिन्होंने की थी वो कौन थे, वो थे अलेक्जेंडर वोन हम्बोल्ट, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, सी नंबर हमारा राइट आंसर रहेगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सौर मंडल का पृथ्वी केंद्रीय मॉडल किसने प्रतिपादित किया था। तो याद रखिएगा सौर मंडल का पृथ्वी केंद्रीय मॉडल जिन्होंने प्रतिपादित किया था वो थे टॉलमी, और टॉलमी दिखे है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सौर मंडल का पृथ्वी केंद्रित मॉडल जिन्होंने प्रस्तुत किया था वो कौन थे, वो टॉलमी थे। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रिंसिपिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है। तो याद रखिएगा प्रिंसिपिया नामक पुस्तक के जो लेखक हैं वो है न्यूटन, और न्यूटन देखिए हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि प्रिंसिपिया नामक पुस्तक के लेखक न्यूटन हैं। फिर देखिए आ जाएगा हमारा एट्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पूर्ण निर्वात में अपवर्तन सूचकांक कितना होता है? तो याद रखिएगा पूर्ण निर्वात में अपवर्तन जो सूचकांक होता है वो जीरो होता है, और जीरो दिखा है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पूर्ण निर्वात में अपवर्तन सूचकांक जो होता है वो जीरो होता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से हबल कांस्टेंट का मा-, मान कितना है? तो याद रखिएगा हबल कांस्टेंट का जो मान होता है वो होता है 73, 73 किमी प्रति सेकेंड प्रति मेगा पारसेक। और देखिए यहाँ 73 जो है किलोमीटर की बात कहाँ आई है, देखिए यहाँ 73 आया है, ये आपका 73 किलोमीटर प्रति सेकंड प्रति मेगा पारसेक, ये इसका मान होता है। इसलिए हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा कह रहा था कि निम्नलिखित में से हबल कांस्टेंट का मान कितना होता है, तो हबल कांस्टेंट का जो मान होता है वो 73 किलोमीटर प्रति सेकेंड प्रति मेगा पारसेक होता है। इसलिए यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। याद रखिएगा ये जो आपका ऑप्शन है इसमें जो शब्द आया है आपका हबल कांस्टेंट, तो हबल कांस्टेंट अगर क्वेश्चन आ जाता है कि हबल कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, तो याद रखिएगा कि ब्रह्मांड के विस्तार की गति जो होती है, ब्रह्मांड, ब्रह्मांड के विस्तार की गति की ग-, गति को जो होता है हबल कांस्टेंट कहा जाता है। तो जो ब्रह्मांड की जो विस्तार की जो गति, जो ब्रह्मांड में पता है एक ब्रह्मांड हमेशा दिन ब दिन फैलता चला जा रहा है, जितनी भी गैलेक्सियां हैं वो सब एक दूसरे से दूर होती चली जा रही हैं। तो जो बिग बैंग थ्योरी के बाद जो ब्रह्मांड विस्तार होता जा रहा है, इस विस्तार की गति को हम बोलते हैं हबल कांस्टेंट, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे टेंथ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बढ़ते हुए ब्रह्मांड के सिद्धांत को अन्य किस नाम से जाना जाता है। देखिएगा ऑप्शन ए में आया है नेबुल सिद्धांत, ऑप्शन बी है बिग बैंग अथवा बृहद विस्फोट सिद्धांत, ऑप्शन सी में है स्थिर अवस्था सिद्धांत, ऑप्शन डी में है उपरोक्त में कोई नहीं। तो याद रखिए बढ़ते हुए ब्रह्मांड को ही हम बिग बैंग थ्योरी भी कहते हैं और इसी को हम हिंदी में बृहद विस्फोट सिद्धांत भी कहते हैं। और वृद्ध जो बिग बैंग थ्योरी या बृहद विस्फोट सिद्धांत की बात ऑप्शन नंबर बी में आया है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि बढ़ते हुए ब्रह्मांड के सिद्धांत को बिग बैंग थ्योरी अथवा बृहद विस्फोट सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। फिर देखिए हम आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पृथ्वी का औसतन औसत घनत्व ग्राम या घन मीटर कितना है। तो देखिए पृथ्वी का जो औसत जो है घनत्व ग्राम घन सेंटीमीटर कितना है, तो याद रखिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा 5.515। और 5.515 की बात आई है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पृथ्वी का औसत घनत्व ग्राम या घन सेंटीमीटर जो है वो फाइव 5.515 है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो ए नंबर हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि हीरे का सबसे बड़ा व्यापार केंद्र देश किस कहाँ मतलब कौन सा है। तो याद रखिएगा हीरे का जो सबसे बड़ा व्यापार केंद्र जिस देश में स्थित है या फिर जो देश है वो आपका है बेल्जियम। और बेल्जियम देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि हीरे का सबसे बड़ा व्यापार केंद्र जो देश है वो बेल्जियम है। हाँ, और अगर यही क्वेश्चन ये होता कि किस दे, किस देश में जो है बड़े पैमाने पर हीरे का तराशने का काम किया जाता है, मतलब जो कच्चा जो हीरा होता है उसको शुद्ध किया जाता है, उसको पॉलिश किया जाता है, उपयोग में लाने के लिए जो उस पर जो काम किया जाता है, नक्काशी तराशने का काम किया जाता है, वो किस देश में किया जाता है, जानते रहिएगा। भारत में हीरे तराशने का काम बड़े पैमाने पे सबसे किया जाता है। और अगर पूछा जाए भारत में कहाँ, तो भारत के गुजरात के सूरत में किया जाता है, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाए कि हमारा थर्ड नंबर, देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि टुंड्रा जलवायु निम्नलिखित में से किस महाद्वीप पर नहीं पाई जाती है। तो देखिए ऑप्शन ए में है एशिया, ऑप्शन बी में है उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन सी में है यूरोप, ऑप्शन डी में है ऑस्ट्रेलिया। तो याद रखिएगा जो टुंड्रा जो जलवायु होती है ये आपका ऑस्ट्रेलिया में नहीं पाई जाती, और ऑस्ट्रेलिया दिखे है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि टुंड्रा जलवायु जो होती है ऑस्ट्रेलिया में नहीं पाई जाती है। हाँ, अगर ये क्वेश्चन है कि टुंड्रा से का मतलब टुंड्रा जो आया है यहाँ पे ऑप्शन, टुंड्रा जलवायु का क्या मतलब होता है, तो याद रखिएगा टुंड्रा जलवायु का मतलब होता है अत्यधिक शीत व शुष्क जलवायु, मतलब जहाँ पे बहुत ज़्यादा सीलन, बहुत शीत नुमा जो जलवायु होती है, अत्यधिक जो शुष्क जलवायु होती है, शीत वाली जलवायु होती है, उसी को हम टुंड्रा जलवायु कहते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि माउंट मैकिनले किस महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है। तो जानते रहिएगा माउंट मैकिनले जो जिस महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा जो पर्वत है ये आपका है उत्तरी अमेरिका, और उत्तरी अमेरिका देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना कि माउंट मैकिनले जो है ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है, ये आपको याद रखना है। और कुछ इसमें और बातें याद रखिएगा कि माउंट मैकले जो है अब देनाली के नाम से जाना जाता है, इसका नाम माउंट मैकने का नाम अब क्या हो गया है, देनाली हो गया है, ये भी आपको याद रखना है। तो आपको ये भी पॉइंट याद रखना है कि माउंट मैकिनले जो है अब देनाली के नाम से जाना जाता है, और या देनाली अगर ये कहें ये कहाँ पे है, तो याद रखिए ये अमेरिका के अलास्का राज्य में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नेक्स्ट नंबर देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस महासागर को हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है। तो जानते रहिएगा वह महासागर जो हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है वो महासागर है हिंद महासागर, और हिंद महासागर देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे आया है डी में आया है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि हिंद महासागर को हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है। अच्छा, इसका नाम कैसे हेरिंग पॉन्ड कैसे पड़ गया, तो ये भी जान लीजिए कि अटलांटिक महासागर के उत्तरी अमेरिका का ये जो समुद्री क्षेत्र है ये हेरिंग मछली की यहाँ अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है, और इसी कारण अटलांटिक महासागर के हेरिंग पॉन्ड, मतलब उसका जो अटलांटिक का महासागर है इसका हेरिंग पॉन्ड भी कहा जाता है। इसका मतलब कि ये जो हिंद महासागर है ना, यहाँ पे क्या आता है, थोड़ा सा यहाँ करेक्शन कर लेंगे, इसे अटलांटिक महासागर को हेरिंग पॉन्ड कहा जाता है। अटलांटिक क्लिक करेंगे, ये आपका नहीं रहेगा, ये आपको जो हिंद महासागर है, हिंद को यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे थोड़ा सा। याद रखिएगा अटलांटिक महासागर को हेरिंग पॉन्ड कहा जाता है। क्यों कहा जाता है कि अटलांटिक महासागर में उत्तरी अमेरिका का जो समुद्री क्षेत्र है, यहाँ हेरिंग मछली अत्यधिक मात्रा में पाए जाने के कारण अटलांटिक महासागर को हेरिंग पॉन्ड कहा जाता है। तो हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे हिंद महासागर नहीं होगा बल्कि अटलांटिक महासागर होगा, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 16 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दिखा है लिथिफिकेशन, हाँ लिथिफिकेशन की प्रक्रिया द्वारा निम्नलिखित में से किसका निर्माण होता है। तो याद रखिएगा लिथिफिकेशन की प्रक्रिया द्वारा जिस चीज़ का निर्माण होता है वो है आपका डेल्फस्पार। और डेल्फस्पार आया देखिए कहाँ देखिए है डेल्फस्पार आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में है, आया है फेल्डस्पार, हाँ फेल्डस्पार है ये। फिर हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर जो डी होगा ये डी नंबर राइट आंसर होगा। आपको याद रखना है कि लिथिफेकस, लिथिफिकेशन के प्रक्रिया द्वारा जिस चीज़ का निर्माण होता है वो कौन सा है, वो है आपका सेल्सफार है, इसलिए यहाँ पे आया है फेल्सफार, ऑप्शन नंबर डी होगा तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा सेवनटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि साइबेरियन जलवायु में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो याद रखिएगा साइबेरियन जलवायु में शंकुधारी वन पाए जाते हैं और शंकुधारी वन की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना कि साइबेरियन जलवायु में शंकुधारी वन पाए जाते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे 18 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा है कि सूर्य, सूर्य भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर वर्षा में, वर्ष में कितनी बार चमकता है। तो याद रखिएगा सूर्य जो है भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर वर्ष में टोटल दो से दो बार चमकता है और दो बार की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तुम्हारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना कि सूर्य भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर वर्ष में दो बार चमकता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नाइनटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा मंदिर किस देश में स्थित है। तो हम सभी को पता है कि विश्व का जो सबसे बड़ा जो मंदिर है वो आपका कंबोडिया में स्थित है और कंबोडिया देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विश्व का जो सबसे बड़ा मंदिर है वो आपका कंबोडिया में स्थित है। हाँ, अगर ये कहें कि उस मंदिर का नाम क्या है तो उस मंदिर का नाम है अंगो, अंगकोरवाट मंदिर। और ये किसको, किसके द्वारा बनवाया गया था? ये खमेर साम्राज्य द्वारा बनवाया गया था, जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो ये आपको सारे पॉइंट याद रखने कि विश्व का जो सबसे बड़ा मंदिर है वो कंबोडिया देश में है। और अगर कहें कि इस मंदिर का नाम है तो ये नाम क्या है, तो ये है अंगोर, यह है अंगकोरवा गा, जो अंगकोरवाट मंदिर ये है आपका। और अगर ये कहें किसके द्वारा बनाया गया तो ये खमेर साम्राज्य द्वारा निर्मित किया गया। और कहें किसको ये समर्पित है, किस भगवान का ये मंदिर है, तो ये भगवान विष्णु को समर्पित है या भगवान विष्णु का ये मंदिर है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बरचन, बरचन निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो याद रखिएगा बरचन जो है ये आपका उदाहरण है टीला का, और टीला देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा जो बरचन है ये टीला को कहते हैं। अगर कहें कौन सा टीला, तो याद रखिएगा यह मरुस्थलों में पाया जाने वाला अर्धचंद्राकार टीला है, तो ये भी आपको याद रखना है। ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है कि बरचन जो है एक टीला है, टीले को हम बरचन कहते हैं। अब ये टीला किस प्रकार का है, बरचन जो टीला होता है तो मरुस्थलों में पाया जाने वाला एक अर्धचंद्राकार टीला है। हो सकता है क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है ना कि बरचन टीला किस प्रकार का होता है, गोल होता है या लंबा होता है, अर्धचंद्राकार होता है, कैसा, इस तरह से अगर क्वेश्चन बनता है तो आपको याद रखना है कि बरचन जो है एक टीला है, किस प्रकार का टीला है, मरुस्थलों में पाया जाने वाला एक अर्धचंद्राकार टीला होता है। फिर देखिए आ जाएंगे 21 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पृथ्वी के पहले सुपर महाद्वीप का नाम क्या है? तो याद रखिएगा जो है पृथ्वी का जो पहला सुपर महाद्वीप जो है ये आपका है बालवरा, और बालवरा देखिए है, देखिए बालवरा आया है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पृथ्वी के सब जो पृथ्वी का जो सबसे पहला जो सुपर महाद्वीप जो है उसका नाम क्या है, वालवरा है। फिर देखिए यहाँ पे आ जाएंगे, हाँ एक चीज़ और थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर कर लेंगे। कहीं कहीं आपको इसका आंसर जो पृथ्वी के सबसे पहले या सबसे बड़े सुपर महाद्वीप का नाम जो पहला था उसको कहीं कहीं आपको पैंजिया भी मिल सकता है। तो अगर आ जाता है पैंजिया शब्द आ जाता है तो ये भी आपको याद रखना है। तो नाम क्या है, पैंजिया। तो ये पैंजिया यहाँ लिख दे रहे हैं, याद रखिएगा। कहीं कहीं आपको पैंजिया भी मिल सकता है कि पृथ्वी का जो पहला जो सुपर कॉन्टिनेंट था वो उसका नाम क्या था, पैंजिया था, पैंजिया। लेकिन यहाँ पे इस बुक्स में या आप नेट पर भी सर्च करेंगे तो वालवरा भी मिलता है। इस बुक्स में फिलहाल बताया गया था वालवरा, तो हम वालवरा मान के चलेंगे। अगर वालवरा नहीं आता तो पैंजिया को मान के चलेंगे कि पैंजिया अगर ऑप्शन में है तो पैंजिया को भी मान सकते हैं। तो याद रखिएगा पैंजिया पृथ्वी का पहला महाद्वीप भी माना जाता है, ये भी याद रखना है, ये आपको याद रखना है। वैसे वालवरा हमारा यहाँ पे सही आंसर है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चो देखिए आया है चोमोलुंगमा किस देश में स्थित है? तो जानते रहिएगा चोमोलुंगमा जो है ये आपका स्थित है, ये जो स्थित है ये आपका स्थित है नेपाल में। और नेपाल दिखे है ऑप्शन नंबर यहाँ पे आया है बी में, तुम्हारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि चोमोलुंगमा जो है ये आपका नेपाल में स्थित है। याद रखिएगा माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में चोमोलुंगमा के नाम से जानते हैं। तो याद रखना है आपको कि माउंट एवरेस्ट जिसको हम कहते हैं ये तिब्बत में इसे चोमोलुंगमा कहते हैं। जो चोमोलुंगमा है ये क्या है, ये माउंट एवरेस्ट ही है और कुछ ही नहीं है। याद रखना है आपको कि माउंट एवरेस्ट जो है आपका, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है कि चोगोलुंगमा जो है ये माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में चोगोलुंगमा के, के नाम से जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि चोगोलुंगमा किस देश में स्थित, तो हमें पता है कि माउंट एवरेस्ट नेपाल में है और माउंट एवरेस्ट को ही तिब्बत में चोगोलुंगमा कहा जाता है। तो हमें कंफ्यूज करने के लिए ऐसा पूछा गया है, तो ये भी आपको याद रखना है कि चोगोलुंगमा जो है वो क्या है, माउंट एवरेस्ट ही है। और माउंट एवरेस्ट कहाँ है, नेपाल में है। और चोगोलुंगमा जो नेपाल में माउंट एवरेस्ट है उसी माउंट एवरेस्ट को ही तिब्बत में चोगोलुंगमा के नाम से जाना जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सूर्य जून उत्तरायण के दौरान अस्त नहीं होता है और दिसंबर उत्तरायण के दौरान उगत नहीं है या उगता नहीं है? तो याद रखिएगा कि ये क्वेश्चन कह रहा है किस क्षेत्र में सूर्य जून उत्तरायण के दौरान अस्त नहीं होता और दिसंबर उत्तरायण के दौरान उगता नहीं है, तो वो कौन सा क्षेत्र है? तो याद रखिएगा वो आर्कटिक वृत्त है। और आर्कटिक वृत्त दिखिया है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि आर्कटिक वृत्त उत्तरी ध्रुव में स्थित है और उत्तरी ध्रुव में स्थित होने के कारण ही यह सूर्य जून उत्तरायण के दौरान अस्त नहीं होता है और दिसंबर उत्तरायण के दौरान उगता नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो बी होगा हम बी नंबर को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और एक पॉइंट ये भी याद रखना है, आर्कटिक जो वृत्त है ये उत्तरी ध्रुव में स्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे 24 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि पशुपालन, पशुपालन कृषि निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? देखिए ऑप्शन ए में है अन्य फसल लें, ऑप्शन बी में है पशुचारण, ऑप्शन सी में है एकीकृत कृषि, ऑप्शन डी में है दालें। तो याद रखिएगा पशुपालन कृषि जो है जो संबंधित है वो पशुचारण से संबंधित है। पशुचारण देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि, कि पशुपालन जो है ये पशुचारण से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर पे आ जाते हैं, क्वेश्चन देखिए आया है 25 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एडा, देखिए आया है एडाफोलॉजी का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो याद रखिए कि एडाफोलॉजी का जो संबंध है वो आपका है सजीव ग्रा सजीवी प्राणियों पर मृदा का प्रभाव से। और सजीव प्राणियों पर मृदा का प्रभाव की बात देखिए है ऑप्शन नंबर सी में आया है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि एडा जो एडाफोलॉजी का जो संबंध है वो सजीव प्राणियों पर मृदा के प्रभाव से संबंधित है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो सी होगा सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एक सौ अस्सी, देखिए है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को हम जिस अन्य नाम से जानते हैं वो नाम है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा देखिए आया है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि एक सौ दस एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को हम अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के नाम से भी जानते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल दक्षिण अमेरिका में स्थित है? तो देखिए यहाँ ऑप्शन दिया गया है, तो जानते रहेगा वह मरुस्थल जो दक्षिण अमेरिका में स्थित है वो आपका है अटाकामा मरुस्थल। और अटाकामा मरुस्थल लिखे है ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना याद रखना है कि अटाकामा जो मरुस्थल है वो दक्षिण अमेरिका में स्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक एकत्र देखिए एकत्रीकरण एकत्रीकरण से पूर्व पूर्व उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम को कौन सी रेखा अलग करती है? तो याद रखिएगा एकत्रीकरण से पूर्वी उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम को जो रेखा अलग करती है वो आपका है सत्रहवीं समांतर रेखा। और सत्रहवीं समांतर रेखा की बात देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि एकत्रीकरण से पूर्व उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम को जो, जो रेखा अलग करती है वो सत्रहवीं समांतर रेखा है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा, अ, 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि महासागरों में पृथ्वी का कुल जल कितना प्रतिशत मौजूद है। तो याद रखिएगा महासागरों में पृथ्वी का जो कुल जल है वो टोटल सत्तानवे मतलब 97% जल जो है मौजूद है उस पे समुद्र में है। और 97 की बात ऑप्शन नंबर देखिए है डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि महासागरों में पृथ्वी का कुल जल का जो है वो 97% मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए हमारा 30 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बर्फ का विशाल, बर्फ का विशाल क्षेत्र जो धीरे धीरे पहाड़ी से नीचे पिघलकर खिसकता रहता है उसे क्या कहा जाता है। तो याद रखिएगा बर्फ का वह विशाल क्षेत्र जो धीरे धीरे पहाड़ी से नीचे पि-, पिघल कर खिसकता रहता है उसे हम ग्लेशियर कहते हैं। ग्लेशियर देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ग्लेशियर जो होता है वो हिम, जो बर्फ का जो हिम जो होता है पहाड़, बहुत कह सकते हैं कि बर्फ का पूरा का पूरा एक पहाड़ ही होता है जो, जो जो बहुत बड़े से पहाड़ से अलग होता है उसी को हम ग्लेशियर कहते हैं। तो ये हमारा जो ऑप्शन कह रहा था, क्वेश्चन कह रहा था कि बर्फ का विशाल क्षेत्र जो धीरे धीरे पहाड़ी से नीचे पिघल कर खिसकता, खिसकता रहता है उसे क्या कहते हैं, उसे ग्लेशियर कहते हैं। और ग्लेशियर क्या होता है, एक बहुत बड़ा हिमखंड होता है जिस पूरे सिटी की इतना बड़ा आप मान लीजिए। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 31 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से गलत, गलत कथन को चुनिए। अब गलत कथन क्या है तो देखना है ऑप्शन में, यहाँ सबसे पहले यहाँ ऑप्शन पढ़ना पड़ेगा। देखिए ऑप्शन कह रहा है कि जो यहाँ आया है मसाई पूर्वी अफ्रीका में निवास करने वाली एक क्या है जनजाति है। तो मसाई पूर्वी अफ्रीका में निवास करने वाली जनजाति है, हाँ ये तो बिल्कुल बात सही है। और यहाँ कह रहा है गलत चुनना है। और दूसरा कह रहा है कि अफरीदी और मसूद पाकिस्तान में पा, पाए जाने वाली जनजाति हैं। अफरीदी और मसूद जो है पाकिस्तान में पाई जाने वाली जनजातियां हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। आपने शाहिद अफरीदी का नाम तो सुना ही होगा, ये पाकिस्तान के ही रहने वाले हैं, तो वहाँ की जनजाति से ही ये भी बिलोंग करते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वाहिली केन्या, देखिए है स्क्वाहिल, स्क्वाहिल केन्या और तंजानिया में पाई जाने वाली जनजाति है। जो स्क्वाहिल जो है वो केन्या और तंजानिया में पाई जाने वाली जनजाति है, तो ये भी बिल्कुल सही है कि जो स्क्वाहिल जो है केन्या और तंजानिया में पाई जाने वाली ही जनजाति है। इसका मतलब लास्ट जो ऑप्शन आया है क्वेश्चन का देखिए कह रहा है कि रेड इंडियन दक्षिण अमेरिका के मूल निवासी हैं, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा था गलत को चुनना है, तो गलत को चुनना है तो हमारा यही ऑप्शन जो होगा राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा और यही गलत आंसर दिया गया है। रेड इंडियन दक्षिण अमेरिका के रहने वाले नहीं हैं, बल्कि ये दक्षिण के बजाय उत्तर के रहने वाले हैं। आपको याद रखना ये उत्तरी अमेरिका के रहने वाले हैं और यहाँ दक्षिणी दिया है तो दक्षिणी यहाँ नहीं होना चाहिए, यहाँ उत्तरी होना चाहिए। उत्तरी अमेरिका के ये क्या हैं, ये रहने वाले हैं और यहाँ बात दक्षिणी की की गई थी, इसलिए हमारे यहाँ ऑप्शन नंबर जो डी होगा, ये यहाँ पूछा था कौन सा गलत होगा, तो गलत ऑप्शन यही है, रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका के रहने वाले हैं, ना कि दक्षिणी। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा 32 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो इसमें कौन सा जोड़ा गलत हमें ये पहचानना है। तो देखिए ऑप्शन ए में आया है एंजल प्रपात। तो एंजल जो प्रपात है ये कहाँ, वेनेजुला में है, बिल्कुल सही है कि एंजल एंजल जो प्रपात है वेनेजुला में ही है। फिर देखिए आया है इगुआजू प्रपात अर्जेंटीना में है, तो ये भी बिल्कुल सही है कि इगुआजू प्रपात जो है अर्जेंटीना में है। फिर देखिए आया है नायग्रा, नायग्रा प्रपात जो है कनाडा में है, तो ये भी बिल्कुल सही है कि नायग्रा प्रपात जो है, नायग्रा जो प्रपात है ये आपका कनाडा में ही है। और लास्ट आया है विक्टोरिया प्रपात, ये ऑस्ट्रेलिया में है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में नहीं है। और क्वेश्चन कह रहा था कौन सा जोड़ा गलत है, तो बस यही जोड़ा गलत है। विक्टोरिया जो प्रपात है ये आपका ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, बल्कि कहाँ पे है, बल्कि जाम्बिया में है। तो आपको ये भी याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया जो है ये कहाँ पे है, ये आपका जाम्बिया में है। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो जलप्रपात है जाम्बिया में है, ना कि ऑस्ट्रेलिया में। और ऑस्ट्रेलिया यहाँ गलत जोड़ा दिया गया था, पूछ रहा था कौन सा गलत जोड़ा है, तो यही है ऑप्शन नंबर डी। तो इस डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी थ्री नंबर हमारा क्वेश्चन क्या रखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अल्प अल्पाधिकारियों के बीच समझौते का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? तो याद रखिएगा वह संगठन जो अल्पाधिकारियों के बीच समझौते का जो सर्वश्रेष्ठ जिसे उदाहरण माना जाता है वो आपका है ओपेक। और ओपेक देखिए है ऑप्शन नंबर डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि वह संगठन जो अल्पाधिकारियों के बीच समझौते का जो सर्वश्रेष्ठ या सर्वेश सर्वश्रेष्ठ जो उदाहरण माना जाता है उसे ओपेक को माना जाता है। अगर आ जाता है कि ओपेक क्या है, तो याद रखिएगा ओपेक जो है ना ये विश्व के बड़े तेल उत्पादक देशों का समूह है। तो विश्व के जो बड़े तेल उत्पादक हैं उनका ये क्या है, समूह है, ये आपको याद रखना है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है कि ओपेक जो है विश्व के बड़े तेल उत्पादक देशों का समूह है। और याद रखिएगा जो भी यहाँ पे जो तेल जो भी इसका जो रेट जो घटता बढ़ता है, जैसे पेट्रोल डीजल ये सारी चीज़ें, तो ये ओपेक कंट्रियाँ होती हैं जो विश्व की जो बड़ी बड़ी जो तेल उत्पादक जो देश हैं, जब ये यहाँ से आपस में संगठन करके एक ग्रुप बना के जब ये सब वहाँ पे रेट को बढ़ा देते हैं तो पूरे विश्व में तेल का जो होता है प्राइस जो होता है अपने आप बढ़ जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भ्रंश के बीच भूमि के ऊपर उठने से किस प्रकार के पर्वतों का निर्माण होता है? तो याद रखिए भ्रंश के बीच में भूमि के ऊपर उठने से जिस प्रकार के पर्वतों का निर्माण होता है वो पर्वत होते हैं ब्लॉक पर्वत। और ब्लॉक पर्वत देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भ्रंश के बीच में भूमि के ऊपर उठने से जिस प्रकार के पर्वतों का निर्माण होता है उसे हम ब्लॉक पर्वत के नाम से जानते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सिकान सिकान रेलवे सुरंग जिसकी आधी लंबाई सागर तल के नीचे स्थित है किस देश में स्थित है? तो याद रखिएगा जो सिकान रेलवे सुरंग है जिसकी आधी से आधी या आधी से ज़्यादा जो लंबाई है सागर के अंदर इसकी जो सुरंग बनाकर इसकी जो है ये बनाया गया है, इसका रास्ता जो है समुद्र के नीचे से आधा से ज़्यादा बनाया गया है इसके सुरंग, ये जो स्थित है ये टोटल जापान में स्थित है। और जापान दिखे ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सिकान रेलवे सुरंग जो है ये जापान में है और इसकी जो है आधी लंबाई, तो इसकी आधी या आधी से ज़्यादा जो लंबाई है सागर तल के नीचे स्थित है और ये कहाँ पे है? जापान में, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी थ्री नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है कि बहरीन में कुल कितने द्वीप हैं? तो याद रखिएगा बहरीन में जो कुल द्वीपों की जो संख्या है वो आपका है थर्टी थ्री और थर्टी थ्री देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि बहरीन में कुल जो द्वीपों की संख्या है वो थर्टी थ्री है। और एक चीज़ याद रखिएगा, बहरीन जो है ये मालदीव और सिंगापुर के बाद एशिया का तीसरा सबसे छोटा देश है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये आपको सारे पॉइंट याद रखना है कि बहरीन में कुल द्वीपों की संख्या कितनी है, तैंतीस, थर्टी थ्री है। और बहरीन जो है मालदीव और सिंगापुर के बाद एशिया का तीसरा सबसे छोटा देश है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि देखिए तेगुसिगल्पा निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? तो याद रखिएगा ते, तेगु जो सिगल्पा जो है ये आपका राजधानी जो है ये है आपका होंडुरास की, और होंडुरास देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में आया है, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि तेगुसिगल्पा जो है ये होंडुरास की जो है राजधानी है। आपको ये भी याद रखना है कि यह मध्य एशिया में स्थित है। जो होंडुरास जो आया है यह देश कहाँ पे स्थित है? यह देश आपका मध्य अमेरिका में स्थित है और इसकी राजधानी क्या है? तेगुसिगल्पा है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अफ्रीका का सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन सा है? तो याद रखिएगा अफ्रीका का जो सबसे ज़्यादा आबादी वाला जो देश है वो आपका नाइजीरिया है, और नाइजीरिया देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अफ्रीका सर्वाधिक अफ्रीका का सर्वाधिक आबादी वाला जो देश है वो नाइजीरिया है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी नाइन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है कि अफ्रीका महाद्वीप के किस भाग को अफ्रीका का सींग कहा जाता है? तो याद रखिएगा अफ्रीका द्वीप के जिस भाग को अफ्रीका का सींग कहा जाता है वो आपका है अफ्रीका महाद्वीप का उभरा हुआ पूर्वी भाग। और अफ्रीका महाद्वीप का उभरा हुआ पूर्वी भाग की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में है उभरा हुआ पूर्वी भाग, इसलिए हमारे यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी होगा, बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि अफ्रीका महाद्वीप का वह भाग जिसे हम अफ्रीका का सींग के नाम से जाना जानते हैं या उसके बुलाया जाता है वह है अफ्रीका महाद्वीप का उभरा हुआ पूर्वी भाग वो है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ नहीं है? देखिए ऑप्शन ए में है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन बी में है हंगरी, ऑप्शन सी में है पैराग्वे, ऑप्शन डी में है मोजाम्बिया। तो याद रखिएगा इन चारों देश में से वह देश जो चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ नहीं है वो आपका है मोजाम्बिक, और मोजाम्बिक देखिए है ऑप्शन नंबर डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मोजाम्बिक जो देश है ये चारों ओर भूमि से घिरा हुआ नहीं है, इसका मतलब कि एक ना एक तरफ इसके समुद्र जरूर है, इसलिए हमारा ऑप्शन जो डी होगा और डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ जो तीन ऑप्शन है ऑस्ट्रिया ये चारों ओर से इसका मतलब कि ज़मीन से घिरा हुआ है, हंगरी भी चारों ओर से ज़मीन से घिरा हुआ है, और पैराग्वे जो है ये भी चारों ओर ज़मीन से घिरा हुआ है। जो चारों ओर से भूमि से जो घिरा हुआ जो, जो देश नहीं है वो कौन सा है, वो मोजाम्बिक है। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा डी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो मे भी यहाँ पे हम जो भी यहाँ पे हमने फोर्टी क्वेश्चन डिस्कस किए वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। अगर सारी चीज़ें क्लियर हो रही है तो आप बस इतना करें कि आप केवल वीडियो को लाइक कर दें, बस इतना ही आप हमारे लिए कर सकते हैं। तो चलिए आज कितना रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.